हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका मेरे चैनल स्टडी पॉइंट पे। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही बेहतरीन वीडियो लेके आई हूँ। इसमें हम डिस्कस करेंगे टॉप हंड्रेड क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, रिपीट होते हैं। वीडियो को मिस मत करना क्योंकि वीडियो आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है और बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपने आज की वीडियो। तो हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, फोटोग्राफी में उपयोगी तत्व कौन सा होता है? तो वो होता है सिल्वर ब्रोमाइड। हमारा सेकंड क्वेश्चन है, ओजोन की परत किस रसायन से मुख्यतः नष्ट हो रही है? तो वो हो रही है सी एफ सी से, यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन। राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है पुणे में। और हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, जब पानी उबलता है तो इसका ताप क्या रहता है? तो इसका ताप एक समान रहता है। हाइड्रोफोबिया रोग किससे होता है? तो ये होता है कुत्ते के काटने पर। जो तत्व ऑक्सीजन पर प्रतिक्रिया नहीं करता है वह कौन सा होता है? वो होता है हीलियम। शरीर में कार्बोहाइड्रेट का संग्रह किसके रूप में होता है? तो ये होता है ग्लाइकोजन के रूप में। शुष्क बर्फ किसे कहते हैं? तो ये बोलते हैं हम ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को। एयर ब्रेक का आविष्कार किसने किया था? तो ये किया था जी बोस्टिंग हाउस ने। जल का घनत्व अधिकतम होता है फोर डिग्री सेल्सियस पर। रेफ्रिजरेटर फ्रीज में थर्मोस्टेट का क्या कार्य है? तो उसका कार्य होता है एक समान तापमान बनाए रखना। मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी का क्या नाम होता है? तो वो है फीमर। ध्वनि का वेग किस माध्यम में अधिकतम होता है? तो ये होता है स्टील में। ये बहुत बार रिपीट हुआ है, ये क्वेश्चन आपको याद रखना है। आपातकालीन घटनाओं के समय कौन सी ग्रंथि तुरंत सक्रिय होती है? वो होती है एड्रेनल। मछलियाँ के यकृत तेल में किसकी प्रचुरता अधिक होती है? तो वो है विटामिन ए। एथिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है एलपीजी गैस में लीकेज ज्ञात करने के लिए। भारत का प्रथम परमाणु बिजली घर कहाँ प्रारंभ हुआ? तो ये हुआ तारापुर में। वेंचुरीमीटर से ज्ञात करते हैं क्या? जल की प्रवाह दर। पत्तियों में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो वो है मैग्नीशियम। सॉल्ट पीटर क्या कहलाता है? वो होता है पोटेशियम नाइट्रेट। मानव शरीर में डिहाइड्रेशन किस पदार्थों की कमी के कारण हो जाता है? तो वो होता है जल व लवण की वजह से। पायरोमीटर क्या नापता है? तो ये इससे हम मेजर करते हैं विकिरणों की तीव्रता को। कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो ये बनी होती है सेलुलोज की। इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो इससे हो जाता है डायबिटीज यानी मधुमेह। मीटियोरोलॉजी विज्ञान कौन सा है? तो वो होता है मौसम का। हरे फलों को कृत्रिम ढंग से पकाने में प्रयुक्त गैस कौन सी काम आती है? तो वो पकाए जाते हैं एसिटिलीन गैस से। विटामिन की खोज किसने की थी? वो की थी फंक ने।
जीनोम चित्रण का संबंध है मस्तिष्क के चित्रण से। एडवर्ड जेनर द्वारा विकसित टीके का संबंध किस बीमारी से है? तो वह है चेचक से। पायरिया रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो वो करता है मसूड़े को। नीला थोथा क्या है? नीला थोथा बोलते हैं हम कॉपर सल्फेट को। हरे चश्मे में लाल वस्तु देखने पर वह किस रंग की दिखाई देगी? तो वो दिखाई देती है काली। फैदोमीटर का उपयोग किस राशि को मापने में किया जाता है? तो ये किया जाता है समुद्र की गहराई को नापने में। गैस इंजन की खोज किसने की? तो ये की थी चार्ल्स ने। मानव शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? तो ये है पिट्यूटरी। किसकी चिकित्सा में डायलिसिस का प्रयोग होता है? तो ये होता है गुर्दे की। राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र की स्थापना कब की गई थी? तो ये की गई थी 1977 में। अल्जीमर रोग से मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ये होता है ब्रेन। आमाशय में भोजन कितने समय तक रहता है? तो ये रहता है तीन घंटे तक। सबसे छोटी कोशिका कौन सी होती है? तो वो होती है माइकोप्लाज्म। आरबीसी लाल रक्त कोशिकाओं का जीवन काल कितना होता है? तो इनका जीवन काल होता है 120 दिन का। आत्मघाती थैलियों को किस नाम से जाना जाता है? इन्हें जानते हैं हम लाइसोसोम के नाम से। एक समान कोशिकाओं से मिलकर बनी संरचना क्या कहलाती है? तो हम उन्हें बोलते हैं ऊतक यानी टिश्यू। नमक का अनुसूत्र है NaCl। जल का बर्फ में बदलना परिवर्तन क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है भौतिक परिवर्तन। पीयूष ग्रंथि को नियंत्रित करने वाली ग्रंथि कौन सी है? तो वो है हाइपोथैलेमस। पत्तियों में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो वो है मैग्नीशियम। शरीर में सबसे अधिक अनुपात में पाया जाने वाला खनिज लवण कौन सा है? तो वह NaCl। थायरोक्सिन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो वो होता है घेंघा। एक लाल फूल को यदि नीले प्रकाश में देखा जाए तो यह कैसा दिखेगा? तो यह काला दिखेगा। पादप कोशिका की कोशिका भित्ति किस चीज़ की बनी होती है? तो वो बनती है सेलुलोज से। कौन सी ग्रंथि अंतःस्रावी व बहिःस्रावी दोनों प्रकार की होती है? तो वो होती है अग्नाशय ग्रंथि। हाथी में बाहर की ओर निकले दांत किस प्रकार के होते हैं? वो होते हैं कृंतक दांत। पाचक एंजाइम नहीं होते हैं, किसमें नहीं होते? तो वो पित्तरस में नहीं होते। प्रथम कोशिका की उत्पत्ति किस स्थान पर हुई? तो वो हुई जल में। कोशिका का शक्ति ग्रह क्या है? वो है माइटोकॉन्ड्रिया। लाइसोसोम की खोज किसने की? तो वो की डी ड्यूवे ने। प्राणी में सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? तो वो है तंत्रिका कोशिका। कोशिका की खोज किसने की? तो वो की थी रॉबर्ट हुक ने। वयस्क लाल रक्त कोशिकाओं में क्या नहीं पाया जाता? वो है केंद्रक। मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिकाएं कौन सी है? तो वो है आरबीसी, लाल रक्त कोशिकाएं। मानव शरीर की सबसे कम जीवन काल वाली कोशिकाएं कौन सी है? तो वो है आहार नाल की कोशिकाएं। कोशिक द्रव्य में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कितनी होती है? वो होती है एक परसेंट। मानव शरीर में पाए जाने वाले अमीनो अम्लों की संख्या कितनी है, यानी अमीनो एसिड कितने होते हैं? तो होते हैं बीस। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो वो है यकृत। भोजन के प्रमुख अवयव कौन से होते हैं? तो वो होते हैं वसा, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट। उच्च श्वसित वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी होती है? तो वो होती है सेवनटीन परसेंट। मनुष्य में एक मिनट में श्वसन दर कितनी होती है? तो वो होती है बारह से अठारह बार। बिच्छू में श्वसन अंग कितने होते हैं? तो ये पुष्ट फुसफुस कहलाता है। जन्म के समय शिशु में श्वसन दर कितनी होती है? ये होती है पैंतीस बार प्रति मिनट। श्वसन दर सबसे कम होगी सोते टाइम। वायुमंडलीय हवा का समुद्री तल पर कुल दाब कितना होता है? तो ये होता है सेवन सिक्सटी यानी सेवन सिक्सटी एच जी। किस विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता है? तो ये विटामिन के की कमी से नहीं बनता है। मनुष्य का हृदय कितने कोष्ठीय होता है? तो इसमें चार चैम्बर होते हैं। सार्वत्रिक दाता रक्त समूह को कौन सा होता है? तो वो होता है ओ। हृदय के स्पंदन की जांच करने की प्रक्रिया कही जाती है ईसीजी। रक्त होता है क्षारीय। सिग्नमोमैनोमीटर से हम क्या नापते हैं? तो इससे हम ब्लड प्रेशर मेजर करते हैं। एंटीबॉडी का अभाव होता है ए बी ब्लड ग्रुप में। एंटीबॉडी का अभाव होता है ए बी ब्लड ग्रुप में। शरीर में रोग प्रतिरोधकता के लिए जिम्मेदार होती है डब्ल्यूबीसी यानी श्वेत रक्त कोशिकाएं। मूत्र के साथ ग्लूकोज का निकलना किस रोग का संकेत है? तो ये संकेत होता है डायबिटीज का। मनुष्य के मस्तिष्क का भार कितना होता है? तो ये होता है लगभग चौदह सौ ग्राम। कोहनी की संधि होती है कोर संधि। मानव शरीर की सबसे छोटी अस्थि कौन सी है? तो यानी हड्डी कौन सी है सबसे छोटी? तो वो है स्टेप्स, जो कान में होती है।
मानव शरीर की सबसे बड़ी अस्थि यानी सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? तो वह है फीमर। जैविक घड़ी का कार्य करने वाली ग्रंथि कौन सी है? तो वह है पीनियल ग्रंथि। स्तनी में बी एम आर नियंत्रित करने वाला हार्मोन कौन सा है? तो वह है थायरोक्सिन। नारी विकास हार्मोन होता है एस्ट्रोजन। भोजन में आयोडीन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो वह है गोइटर। द्वितीयक उपयोग उपभोक्ता का उदाहरण कौन सा है? तो वह है मेंढक। मानव शिशु में अश्रु ग्रंथियां सक्रिय होती हैं जन्म के चार महीने बाद। ग्वारपाठा किस आवास में पाया जाता है? तो ये मरु आवास में पाया जाता है। मेंडल ने किस पादप पर प्रयोग किए थे? तो ये किए थे इसने मटर पर। बरगद क्या है? एक आवर्तबीजी। पादप भोजन बनाने में गैस ग्रहण करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड। निम्न में से किस में कायिक जनन होता है? तो वो होता है पत्थर चट्टा, आलू और गुलाब। पुष्प में जननांग क्या है? तो वह है पुंकेसर। ट्रिप्नोसोमा से होने वाला रोग कौन सा है? तो यह निद्रा रोग। तो आपको ये क्वेश्चन ध्यान रखने हैं।